नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar में पुलिस की कार्यशैली गाहे बगाहे सुर्खियां बटोरती रहती है, चाहे वो कोई भी मामला हो। अब एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर एक इंसान का जब चरित्र प्रमाण पत्र पुलिस ने जारी किया था तब वो इंसान बेदाग था, लेकिन ठीक पंद्रह दिन के बाद वो बेदाग इंसान पुलिस के लिए दागी बन गया, जिसके बाद पुलिस ने खुद उसकी गिरफ्तारी भी कर ली। ये मामला bihar का है जहां पर जदयू के उपाध्यक्ष की गिरफ्तारी पुलिस के द्वारा की गई है, लेकिन इसे जदयू उपाध्यक्ष का चरित्र प्रमाण पत्र पुलिस के द्वारा जब जारी किया गया था तो वो बिल्कुल बेदाग था, लेकिन ठीक पंद्रह दिन के बाद कहानी पूरी तरीके से पलट गई और ये चरित्र प्रमाण पत्र को फर्जी बताया गया। दरअसल इस पूरे मामला में टाउन थाना की खूब किरकिरी हो रही है। मामले में जदयू के जिला उपाध्यक्ष रविंद्र मंडल की गिरफ्तारी की गई है। आदर्श थाना की पुलिस ने नगर परिषद से मुख्य पार्षद पर प्रत्याशी जदयू के जिला अध्यक्ष रविंद्र मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। पेशे से चिमनी भट्टा व्यवसायी रविंद्र मंडल को पंद्रह दिन पूर्व ही चरित्र प्रमाण पत्र निर्गत किया गया था। यहाँ ये बताना लाजमी है कि चरित्र प्रमाण पत्र के आवेदन का सत्यापन संबंधित थाना द्वारा अभिलेख के अवलोकन में कर दिया जाता है। बड़ी बात तो यह है कि बकौल रविंद्र मंडल इस केस की उन्हें जानकारी ही नहीं थी। बहरहाल यह मामला कई अहम सवाल छोड़ गया है। पंद्रह दिन पहले ही चरित्र प्रमाण पत्र के आवेदन का सत्यापन किया गया था। अध्यक्ष पद के लिए नामांकन के दिन भी पुलिस सोई रही। आखिरकार रविंद्र मंडल की जानकारी के बगैर जांच कैसे पूरी हो गई? पुलिस दुर्भावना से प्रेरित थी या फिर टेबल जांच की गई? कहीं रविंद्र मंडल तो गलत बयानी नहीं कर रहे हैं? रविंद्र के खिलाफ मुकदमा था तो चरित्र प्रमाण पत्र के आवेदन का सत्यापन कैसे हो गया? मुकदमा और वारंट था तो फिर नामांकन के दिन गिरफ्तार करने में पुलिस क्यों और कैसे पिछड़ गई है? ये तमाम सवाल पुलिस के लिए मुश्किलें पैदा कर रही हैं। वैसे अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी डॉक्टर राकेश कुमार ने मामले में जांचोपरांत उचित कार्रवाई की बात कही है, लेकिन ऐसी कार्यशैली पुलिस की छवि सुधारने में लगे पुलिस अधीक्षक डॉक्टर शौर्य सुमन के समक्ष एक और टास्क दे गया है। गौरतलब है कि नगर परिषद अध्यक्ष पद के लिए चुनावी मैदान में भाग्य आजमाने उतरे रविंद्र मंडल की गिरफ्तारी हो गई है। उनकी गिरफ्तारी दो हज़ार इक्कीस में अवैध बालू खनन में दर्ज मामले के चलते हुई है। बताया जाता है कि खनन विभाग के निरीक्षक द्वारा पांच जनवरी दो हज़ार इक्कीस को मामला दर्ज कराया गया था। नदी से बालू के अवैध उत्खनन का रविंद्र मंडल पर आरोप लगा था। हालांकि मुकदमा से अनजान रविंद्र मंडल नगर निकाय चुनावी मैदान में पूरी तैयारी से लगे हुए थे। देर रात अचानक हुई उनकी गिरफ्तारी से शहर का राजनीतिक तापमान बढ़ गया है। शहर भर में चर्चा का विषय बना हुआ है। गिरफ्तारी के बाद आरोप प्रत्यारोप का भी दौर शुरू हो गया है। रविंद्र मंडल की माने तो उनके ऊपर प्राथमिकी दर्ज किए जाने की कोई भी सूचना पुलिस द्वारा उन्हें नहीं दी गई थी। जब खनन निरीक्षक ने अवैध उत्खनन का आरोप लगाते हुए उनसे पूछा था तो उन्होंने उस जमीन के कागजात विभाग को उपलब्ध कराया था जहां से मिट्टी का खनन कर वे कर रहे थे। उनका चिमनी भट्टा चलता है, अपनी जमीन से वे मिट्टी ढोकर चिमनी में जमा कर रहे थे।
उन्होंने राजनीति के तहत झूठे केस में फंसाने का आरोप लगाया है। पुलिस द्वारा सोमवार को कागजी प्रक्रिया पूरी कर उन्हें जेल भेज दिया गया है। Jamui S D P O doctor Rakesh Kumar ने कहा है कि मुकदमा में आरोपी व्यक्ति के चरित्र प्रमाण पत्र के आवेदन का सत्यापन प्रतिवेदन में क्लीन चिट देने के मामले की जांच भी की जाएगी। पूरा मामला bihar के जमुई जिले से जुड़ा हुआ है, जहां पर नगर निकाय चुनाव के नामांकन की प्रक्रिया से पहले चरित्र प्रमाण पत्र का सत्यापन कराया जाता है और ये संबंधित थाना क्षेत्र से ही होता है। लेकिन जिस प्रत्याशी ने अपने चरित्र प्रमाण पत्र का सत्यापन थाने में कराया था, उस वक्त उन्हें बेदाग साबित कर दिया गया था। पुलिस के तरफ से उनका चरित्र प्रमाण पत्र पूरी तरीके से क्लीन बताया गया था, लेकिन ठीक उसके पंद्रह दिन के बाद पुलिस की आंख खुली, पुलिस की नजर पड़ी तो फिर उन्हें दागी साबित किया गया और पुलिस के द्वारा उनकी गिरफ्तारी हुई। अब पुलिस की कार्यशैली पर एक बार फिर से सवाल उठने लगे हैं और एस डी पी ओ ने कहा है कि इस पूरे मामले की जांच की जाएगी, लेकिन सवाल एक बार फिर से प्रशासन के ऊपर, प्रशासन की कार्यशैली पर। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।